नमस्कार दोस्तों, नेशन टॉक्स की सीरीज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आपको पता है, नवदृष्टि टाइम्स का ये जो मंच है वो एक ऐसा मंच है जहाँ पर हम आपको ऐसी शख्सियत से रूबरू कराते हैं जिन्होंने समाज के लिए और देश के लिए बहुत ही अच्छे काम किए हैं। आज हम आपको जान मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसी शख्सियत से जो Maharaja Agrasen hospital Dwarka sector one में स्थित है और हम मिलने जा रहे हैं Dr Manish Kumar जी से, जो न्यूरो सर्जन हैं, सीनियर कंसल्टेंट हैं। मनीष कुमार जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है और अ, हम जानना चाहेंगे आपके बारे में कुछ। मनीष जी, आप अपने बारे में कुछ बताएं।
सबसे पहले नीतू जी आपका धन्यवाद, आपके चैनल का और आपके मीडिया ग्रुप का। आपने मुझे यह मौका दिया है, मुझे यहाँ बुलाया है और मैं आपके माध्यम से आपके श्रोताओं और पाठकों का भी, पाठकों को नमस्कार करना चाहता हूँ। मैं डॉक्टर मनीष हूँ। मैंने चेन्नई अपोलो hospital से न्यूरोसर्जरी की शिक्षा ली है और चेन्नई में कुल मिलाकर तेरह सालों तक मैंने काम किया। पिछले पाँच सालों से मैं दिल्ली एनसीआर में हूँ और दिल्ली एनसीआर के आसपास के हॉस्पिटल्स में मैंने काम किया है। मैं maharaja agrasen hospital में कुछ महीनों से काम कर रहा हूँ और ये बहुत ही अच्छा hospital है। सारा कुछ अपना जैसा लगता है, सारे लोग एक दूसरे को जानते हैं और यहाँ काम करना मुझे अच्छा लगता है। सारे जो न्यूरोसर्जरी एक टीम वर्क है और इसमें एनेस्थेटिस्ट और आईसीयू डॉक्टर से लेकर कैजुअल्टी मेडिकल ऑफिसर, नर्सेज, हर किसी के कॉपरेशन की ज़रूरत होती है, जो कि यहाँ पर बहुत ही अच्छा है।
हम्म, हम्म।
बिल्कुल पर्सनल लेवल पर लगता है जैसे सब मेरे अपने भाई बहन हैं।
ओके।
यह सबसे अच्छी बात है इस hospital में जो मुझे अच्छा लगता है।
अ, Dr Manish Kumar जी, हमने इस बारे में बड़ा सुना है कि एज ए न्यूरो सर्जन आपका हाथ बहुत साफ़ है, आप लोगों को मतलब बीमारी से बिल्कुल मुक्त कर देते हैं। तभी हमने सोचा कि नवदृष्टि टाइम्स के माध्यम से आपसे मिला जाए, लोगों से रूबरू कराया जाए, ताकि कोई भी हमारे अ, समाज में लोगों को कोई ऐसी प्रॉब्लम है तो वो Dwarka hospital, Maharaja Agrasen hospital Dwarka को अप्रोच करे। तो मैं मनीष जी इसमें ये जानना चाहूँगी कि जो न्यूरो सर्जन है उनका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो गया है इस समय हमारी लाइफ में, क्योंकि बहुत सारी टेंशन्स, बहुत सारी जो लाइफ में एनजाइटी है, उनसे ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम क्रिएट होती हैं। तो एज ए न्यूरो सर्जन आप क्या सजेस्ट करना चाहेंगे कि ये पहले बात तो ये प्रॉब्लम्स हो ही ना, लोग किस किन चीज़ों का ध्यान रखें, ये हम आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, ये जो न्यूरो रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं इनका बहुत वाइड स्पेक्ट्रम है।
हम्म,
आ, बहुत सारी सारी चीज़ें इसमें इंक्लूडेड है। जैसे आपने बिल्कुल सही कहा कि स्ट्रेस, टेंशन से रिलेटेड बातें शुरू होती है तो सर दर्द और नींद ना आना और चीज़ें अच्छी न लगना यहाँ से शुरू होकर फिर बातें ब्लड प्रेशर और क्योंकि सारा कुछ जो हमारा दिमाग है वह आसपास से पूरे शरीर से प्रभावित होता है और फिर वो हमारे पूरे शरीर को कंट्रोल करता है।
हम्म, हम्म, हम्म हम्म हम्म। ओके।
तो एक बार यह प्रभावित हो गया, वंस इट इज़ अफेक्टेड, तो फिर उस रास्ते पर वो चलता ही जाता है। तो हमें उसको पहले तो जाने से ही रोकना चाहिए, रोकना चाहिए।
ओके। रोकना है, रोकना है।
और एक बार मान लीजिए कुछ तकलीफ हो भी जाती है तो जितनी जल्दी हो सके डॉक्टर से मिलकर उनसे सलाह लेनी चाहिए। देखिए हमारे देश में लोग न्यूरो से रिलेटेड कुछ बात होती है या साइकेट्रिक की कुछ बात होती है तो तुरंत उसको एक स्टिग्मा है, एक उसको बुरे फियर है।
हम्म। एक फी एक हाँ, फियर है।
न्यूरो सर्जन से मिलना मतलब ब्रेन का सर्जरी हो जाएगा या सर्जरी का मतलब कि पेशेंट वेंटिलेटर पर चला जाएगा, इस तरह का।
हम्म। हम्म हम्म।
यदि साइकेट्रिस्ट से मिला तो मतलब पागल है, इस तरह का एक।
हाँ हाँ हाँ, मतलब आपके कहने का मतलब है कि हम जब हमारी स्थिति खराब हो तब ना जाके उससे पहले भी हम अगर कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो उनके लिए सलाह ले सकते हैं।
बिल्कुल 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 जितने हाँ जैसे ही हमें लगे कि I am not normal, जैसे ठीक से नींद नहीं आ रही है या सर दर्द हो रहा है, तो देखिए बहुत सारी बीमारी जैसे ब्लड प्रेशर है, ये पता भी नहीं चलता है कि किसी को ब्लड प्रेशर है, नॉर्मल चीज़ें हो गई है।
हम्म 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 हम्म। और आजकल तो ये नॉर्मल चीज़ें हो गई हैं।
तो आप hospital जाएंगे, आप डॉक्टर से मिलेंगे तो डॉक्टर आपका ब्लड प्रेशर चेक करेंगे और आपको शायद पहली बार पता चलेगा कि अरे मेरा ब्लड प्रेशर थोड़ा बढ़ा हुआ रह रहा है।
हाय। हम्म हम्म
उसी तरह शुगर है, पता नहीं चलता कि किसको डायबिटीज़ है। ऐसे तो आजकल बच्चे जन्म के समय ही टेस्ट होता है और बहुत सारे बच्चे जन्म के साथ ही डायबिटीज़ की डायग्नोसिस होती हो जाती है।
हम्म
लेकिन जो बाद के समय में डायग्नोसिस होने वाली बीमारी है डायबिटीज़ में, उसका पता तभी चलेगा जब शुगर का टेस्ट होगा।
हम्म हम्म
और लोग hospital जाने में, डॉक्टर के पास जाने में यदि हिचकेंगे तो फिर वो बीमारियां जब बड़े स्तर पर पहुंच जाती है, जब उसका असर ब्रेन पर या हार्ट पर या किडनी पर पड़ने लगता है, तब पता चलता है और तब लोग डॉक्टर के पास जाते हैं। तो उससे के पहले मेरी सलाह ये होगी कि सबसे पहले तो स्वस्थ जीवन, हम न्यूट्रियस डाइट, बैलेंस डाइट लें, बुरी आदतें, शराब, धूम्रपान, स्मोकिंग ना करें, टोबैको नहीं लें, रेगुलर एक्सरसाइज करें, रेगुलर कंटिन्यूअस स्लीप हो उसके लिए अपने शरीर को, अपने दिमाग को तैयार करें।
हम्म हम्म। धूम्रपान ये सब छोड़ दें। हम्म हम्म।
इससे हम और ऑब्वियसली जो एक्सरसाइज मैंने कहा दैट वो एक शब्द में समाप्त होने वाली चीज़ नहीं है, उसके लिए हमें पूरी कोशिश करती रहनी चाहिए कि वो रेगुलरली हम करें, योगा या एक्सरसाइज कुछ भी। तो इन सब चीज़ों से हम पहले तो प्रिवेंट करें बीमारियों को होने से।
हम्म हम्म हम्म। हम्म
एक बार यदि थोड़ा सा भी लगता है कि आई एम नॉट नॉर्मल, कुछ तो गड़बड़ी है, तो जितनी जल्दी हो सके डॉक्टर से मिलना चाहिए ताकि बीमारी को बढ़ने से रोका जा सके।
हम्म हम्म। रोका जाए, बिल्कुल। बहुत ही अच्छा शेयर किया है डॉक्टर मनीष जी आपने, और एज ए न्यूरो सर्जन आपने बहुत ही अच्छी जानकारी भी दी है, क्योंकि टेंशन एक ऐसी चीज़ है जो लोगों को दिखाई नहीं देती, लेकिन वो कहीं ना कहीं इफेक्ट ज़रूर करती है।
बिल्कुल।
और जैसे कि ये जो टाइम पीरियड चल रहा है अभी 2020 में जितनी भी चीज़ें हुई हैं उसमें शायद हमारी गति रुक गई और हमने अपनी इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए योगा, बहुत सारी मेडिटेशन, डाइट, सब चीज़ों पे हमने ध्यान भी दिया है।
बिल्कुल।
तो मैं डॉक्टर मनीष ये आपसे जानना चाहूँगी कि जो न्यूरो सर्जरी है वो हमें मतलब इसके कुछ सिम्टम्स होते हैं, कैसे पता चलता है और कैसे लोग इन चीज़ों से अपना मतलब जल्दी से जल्दी इससे राहत पा सकते हैं? इसके कोई सिम्टम्स ऐसे हैं या?
देखिए, बहुत सारी चीज़ें तो बहुत सारी बीमारियां जैसे मैंने कहा कि ब्लड प्रेशर, डायबिटीज जैसी चीज़ें पता ही नहीं चलती है। ब्रेन से रिलेटेड बीमारियां जो सबसे आसान लोग समझते हैं सर दर्द।
हम्म।
सर दर्द सिर्फ सर दर्द होने पर बहुत कम ही बार ऐसा होता है कि सर दर्द हो रहा हो और सचमुच में अंदर कोई बीमारी हो।
हम्म।
90% हेडेक टेंशन हेडेक हो सकता है या या आ, कोई फीवर के कारण, किसी इन्फेक्शन के कारण हो सकता है जिसका ब्रेन से कोई डायरेक्ट संबंध उस समय ना हो।
एग्जर्शन हो सकता है, हम्म। हम्म हम्म हम्म
उसके अलावा जैसे सबसे कॉमन जो हेडेक के बारे में लोग माइग्रेन के बारे में बात करते हैं, तो माइग्रेन क्या है? माइग्रेन हम तब कहते हैं जब बाकी सारे टेस्ट नॉर्मल हो और तब भी सर दर्द हो रहा हो, कुछ स्पेशल उसके फीचर्स दिए हैं, ठीक है, तभी उसको माइग्रेन कहते हैं।
हम्म हम्म, ओके ओके ओके।
तो ये हेडेक के बारे में ये सारी चीज़ें हमें जाननी चाहिए। लेकिन यदि सर दर्द तेज़ी से बढ़ रहा हो और सर दर्द के साथ साथ चक्कर आना, उल्टी आना, उल्टी जैसा लगना, ये सारी चीज़ें हों, तो इसका मतलब कि बात काफ़ी सीरियस है और जितनी जल्दी हो सके न्यूरोलॉजिस्ट या न्यूरोसर्जन से मिलना चाहिए।
हम्म। मिलना चाहिए। डॉक्टर मनीष, मैं ये भी जानना चाहूँगी कि जैसे जो हमारा एज ए न्यूरो सर्जन आप काम कर रहे हैं, तो लास्ट लास्ट जो भी hospital के साथ जुड़ के कोई ऐसा एक्सपीरियंस आपके साथ हुआ हो कि आपने कोरोना पेशेंट्स हों, कुछ उनको ऐसी कोई प्रॉब्लम आई हो, तो वो भी हम एक बार जानना चाहेंगे कि।
ये बहुत ही अच्छी बात आपने कही, का खासकर इस कोरोना टाइम में जब लोग एक तो बाहर निकलने पर भी पाबंदी थी, लेकिन डॉक्टर्स तो हमेशा से अवेलेबल रहे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
इस बीच में मेरे पास एक पेशेंट आए थे, उनको ब्रेन ट्यूमर था और ब्लड प्रेशर भी था और कोरोना भी हो गया था और उस ब्रेन ट्यूमर में ब्लीडिंग हो गई थी। बेसिकली वो ब्रेन कैंसर था।
हम्म ओके।
तो बहुत सारे लोग आसपास के डॉक्टर और हॉस्पिटल्स उनको ट्रीट करने से उन्होंने मना कर दिया, लेकिन हमने यहाँ maharaja agrasen dwarka में हमने उनकी सर्जरी की और भगवान की कृपा से वो यहाँ से अच्छे होकर वापस घर गए।
हम्म ओके, मना कर दिया था। अच्छा, बहुत ही अच्छी बात है डॉक्टर मनीष जी। वैसे भी हमने आपके बारे में सुना है कि बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा है हमारे पेशेंट्स का जिन्होंने आपसे सर्विसेज ली हैं। तो डॉक्टर मनीष, मैं चाहूँगी कि जो maharaja agrasen hospital से जुड़कर, द्वारका से जुड़कर आपने जो ये सारी पेशेंट्स को अपनी सर्विसेज दी हैं, उसके बारे में हमें ये थोड़ा सा बताएँ कि किस तरीके से hospital अपना विज़न लेके चल रहा है कि एज ए न्यूरो सर्जन आप यहाँ काम कर रहे हैं काफ़ी टाइम से, तो आप क्या सलाह देना चाहेंगे कि यहाँ पे सारे इक्विपमेंट्स हैं हमारे यहाँ, कोई अगर पेशेंट आता है तो सारी फैसिलिटीज़ हैं हमारे यहाँ पे?
हाँ, हमारे पास सारी फैसिलिटीज़ हैं और सबसे जैसा मैंने कहा कि पेशेंट केयर के लिए इम्पोर्टेंट है न्यूरो सर्जरी में टीम वर्क। हमारे पास आईसीयू में अच्छे doctors हैं, आईसीयू अच्छा है, ऑपरेशन थिएटर है, उसमें भी एनेस्थेटिस्ट बहुत ही अच्छे हैं, सारी सुविधा है बिल्कुल है और हम कर सकते हैं।
हम्म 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 हम्म। ओके ओके। सारी चीज़ें मतलब हमारे यहाँ अवेलेबल हैं। Okay okay
मैनेजमेंट बहुत ही कोऑपरेटिव है, यदि कुछ ज़रूरत होती है तो they make the things available immediately.
okay okay. Thank you so much doctor Manish. अब हम चाहेंगे डॉक्टर मनीष आप एक ना नेशन टॉक्स का ही हमारा पोडियम है, उसके लिए आप हमारे कैमरा में देखकर एक लोगों के लिए मैसेज दें नेशन के नाम पर कि किस तरीके से एज ए डॉक्टर आपका रोल रहता है सोसाइटी के लिए, तो एक छोटा सा मैसेज हम चाहेंगे आप दें इस पोडियम से।
देखिए, मैं मेरे ऊपर मैं कहूँगा भगवान की बहुत बड़ी कृपा रही है कि from a very modest family I had decided to be a neurosurgeon और मैं न्यूरोसर्जन हूँ और भगवान की कृपा से अच्छा काम भी कर रहा हूँ। तो मैं सबसे पहले तो ये कहूँगा कि हर किसी को अपने बच्चे को खूब अच्छे से पढ़ाना चाहिए, शिक्षा सबसे ज़रूरी है और स्वस्थ जीवन की आदत डालनी चाहिए। Regular exercise, no smoking, no alcohol. और हमारे देश के लिए जो सबसे ज़रूरी बात है वह है कि हम सबको मिलकर काम करके जाति धर्म से ऊपर उठकर सब लोग मिलकर काम करें और एक दूसरे का पॉजिटिवली सपोर्ट करें। हम क्या अच्छा कर सकते हैं इस देश के लिए उस पर देखें, हम दूसरे से क्या लेना है या क्या मिलने वाला है इस पर ध्यान ना दें।
बहुत ही अच्छा डॉक्टर मनीष जी, आपसे मिलके बहुत ही अच्छा लगा और मैं सच में आज ये फील कर रही हूँ कि कई बार हम डॉक्टर्स से बात करने में बड़ा हेजिटेट करते हैं, लेकिन you are a very simple and elegant personality जिनसे मिलके मुझे भी बहुत अच्छा लगा और मुझे ये सौभाग्य मिला कि मैंने आपका इंटरव्यू किया। और मैं अपने व्यूअर्स को भी ये बताना चाहती हूँ कि ऐसे ऐसे डॉक्टर्स हमारे समाज में हैं। maharaja agrasen hospital के डॉक्टर्स के साथ आज हमने इंटरव्यू किया, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा, जिन्होंने दिल से hospital की बहुत तारीफ़ की और अपने बारे में बताया। तो मैं इस पोडियम के माध्यम से लोगों को ये मैसेज देना चाहती हूँ कि कभी भी उनको भविष्य में यहाँ भगवान करे पहले तो ना आने का मौका मिले, और दूसरी बात कभी कोई प्रॉब्लम्स आए तो वो इन डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें, because they are really very good and they are doing very good work for the society. और नीचे दिए हुए नंबर्स पर आप hospital के एड्रेस पर और फ़ोन नंबर्स पर कांटेक्ट करके आप hospital की सर्विसेज ले सकते हैं। Maharaja Agrasen hospital Dwarka sector 1 में यह स्थित है और अपनी सर्विसेज बहुत अच्छी समाज के लिए दे रहा है। Thank you so much doctor Manish Kumar ji, आपसे मिलके मुझे बहुत अच्छा लगा। Thank you so much.
Thank you.